हेलो दोस्तों, typical indian consumer के kaam ki baat सेक्शन में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं mile और kilometer की। सो बेसिकली mile और kilometer दोनों ही हमारे डिस्टेंस मेजर करने के लिए यूज किए जाते हैं या फिर लेंथ मेजर करने के लिए यूज किए जाते हैं। सो, बात करते हैं कि अब ये दोनों अलग-अलग क्यों हैं अगर दोनों सेम चीज के लिए यूज किए जाते हैं तो। सो बेसिकली mile जो हमारा क्रिएट हुआ था वो हुआ था इंग्लिश सिस्टम्स में, और जो हमारा kilometer है वो है मीट्रिक सिस्टम्स में। सो, ये दोनों जो सिस्टम है ये अलग-अलग मेजरमेंट के सिस्टम है जो मेजर करने के लिए यूज किए जाते हैं। तो अब बात करते हैं एक kilometer में, एक kilometer में होते हैं हमारे एक हज़ार मीटर और एक mile में हमारे होते हैं one six zero nine point three four four metre, यानी कि mile हमारा kilometer से बड़ा होता है। और अगर हम इनको कन्वर्ट करना चाहते हैं डायरेक्टली तो वो कन्वर्ट कर सकते हैं। One mile equals to one point six zero nine three four kilometre. So basically जितने भी mile इसमें मल्टीप्लाई करने हैं उतने मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और अगर kilometer की बात करें तो वन kilometer होता है zero point six two one three seven miles के इक्वल। सो दोस्तों I hope ये वाला सेक्शन आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इंफॉर्मेशन शेयर कीजिए। Thank you so much.